दोस्तों, आज की कहानी है रिश्तों की डोर बड़ी कमजोर। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए, ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। हेलो सुबी, आज सरसा दीदी का फोन आया था, वो लोग यहाँ आए हुए हैं, शाम को अपने घर आएंगे, नाश्ते की तैयारी करके रखना, इसलिए तुम्हें फोन किया। रोहन अनमने मन से बोला, ठीक है जी, कहकर सुबी ने फोन रख दिया। सरसा दीदी के आने की खबर सुनकर सुबी को बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि इतने सालों में कभी उनका फोन नहीं आया था। सरसा दीदी सुबी के पति रोहन के ताया जी की लड़की थी। ताया जी पैसे वाले थे और सुबी के ससुर कुछ काम नहीं करते थे, बस औरतों की तरह इसकी बहू और उसकी बहू की बातें करते रहते थे। वो तो रोहन इतना लायक था कि पढ़ लिख कर घर की स्थितियों को संभाल लिया था, वरना ससुर जी ने तो घर को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। सास मानसिक रूप से बीमार थी, अक्सर बिस्तर पर ही रहती थी। परिवार में पति की ताई जी का ही दबदबा रहता था, ससुर जी की तो पहली कोई इज्जत नहीं करता था। सुबह शादी होकर आई तो पति की ताई जी उस पर भी ऐसे हुक्म चलाती थी जैसे वो उनकी बहू हो। सुबह कुछ नहीं बोलती थी क्योंकि वो रोहन की बहुत इज्जत करती थी। ताई जी की बेटियों भी उसे ढंग से बात नहीं करती थी। तब सुबी को अपने ससुर जी पर बहुत गुस्सा आता था कि कुछ काम धाम करते होते तो आज उसकी भी इज्जत होती। रोहन अपने पिता के विपरीत बहुत महत्वाकांक्षी था, अपनी मेहनत और लगन से आगे बढ़ता रहा। कुछ सालों बाद रोहन को बहुत बड़ी कंपनी में नौकरी मिल गई। वो सुबी को लेकर दूसरे शहर आ गया। सुबी और रोहन के जीवन में बहुत सी तकलीफें आई, पर नहीं ताई ताई जी का कभी फोन आया नहीं उनकी बेटियों का। आज इतने सालों बाद कैसे सरसा दीदी को हमारी याद आ गई, सुबी ये सोचकर हैरान थी। शाम को रोहन घर पर आया और बोला, सुबी मुझे उन लोगों को लेना जाना पड़ेगा क्योंकि उनके लिए ये शहर अनजान है। चलो मैं भी चलती हूँ आपके साथ में, सुबी सेकती हुई बोली और फिर जाने के लिए तैयार होगी। बच्चों को घर पर छोड़कर दोनों गाड़ी में बैठकर दीदी जीजाजी को लाने के लिए निकल पड़े। उनके बताए हुए पते के अनुसार रोहन एक पुराने से गेस्ट हाउस के सामने गाड़ी रोकी। एक पल को तो सुबी हैरान हो गई कि इतने बड़े बाप की बेटी इस पुराने से गेस्ट हाउस में क्यों ठहरी है। ये तो बड़े बड़े होटलों से नीचे बात नहीं करती थी। रोहन ने दीदी जीजाजी को फोन किया तो वो दोनों बाहर आ गए। सरसा दी बड़े प्रेम से सुबी और रोहन से मिली और बातें बनाती हुई बोली, ये उनके पति तो कह रहे थे होटल में रह लेते, पर मैंने कहा इस शहर में मेरा भाई रहता है तो मैं होटल में क्यों रहूं, मैं तो अपने भाई के घर ही रहूंगी।
सुबी ने मन में सोचा, आज तक तो भाई की कभी सुध नहीं ली, अब कैसे भाई की याद आ गई। पूरे रास्ते दीदी ने तो कुछ नहीं बताया, पर बातों ही बातों में जीजा ने रोहन को बता दिया कि उनका कपड़े का बिजनेस बंद हो गया, बहुत घाटा हो गया था, यहाँ किसी काम की तलाश में आए। उनकी माली हालत इस समय काफी खराब थी। दीदी जीजा जी लगभग पंद्रह दिनों तक सुबी के घर रहे। सुबी ने उनकी अच्छे से खातिरदारी की। रोहन तो सिर्फ इतवार को ही उन्हें समय दे पाता था। जीजा जी भी बीच बीच में अपने काम की तलाश में मार्केट चले जाते थे। दीदी जीजा जी के जाने वाले दिन से एक दिन पहले सुबी ने रोहन से पूछा, इन्हें शगुन क्या देना है? तो वो बोला, तुम देख लो अपने हिसाब से क्या देना, वैसे मैं तो यही कहूँगा कोई ज़रूरत नहीं कुछ देने की, बस इतने इतने दिन अपने घर रखकर इनकी खातिरदारी कर दी काफ़ी। जिस तरह का इन्होंने बचपन में हमारे साथ व्यवहार किया, कोई और होता तो इन्हें पानी तक नहीं पूछता, हमने तो फिर भी इन्हें इतना आदर मान दिया। कहते कहते रोहन की आंखें भर आई। रोहन, मैं आपकी बात समझती हूँ, पर हैं तो वो आपकी बहन ही ना, और बहन बेटियों को कभी घर से खाली नहीं भेजते। और फिर ये ज़रूरी तो नहीं कि किसी ने हमारे साथ बुरा किया तो हम भी उसके साथ बुराई करें। सुबी ने रोहन को प्यार से समझाए। दीदी जीजाजी के पैर छूकर रोहन तो सुबह ऑफिस चला गया। सुबी के पास एक नई बेडशीट पड़ी थी तो वो शगुन का लिफाफा उसने दीदी को पकड़ाया। दीदी बहुत मना करती रही पर सुबी नहीं मानी। हम तो तुम्हारे और बच्चों के लिए कुछ नहीं ला सके और तुम इतना सब देखकर हमें शर्मिंदा कर रही हो। दीदी रोते रोते बोली, दीदी इसमें शर्मिंदा होने की क्या बात है, आपका तो लेने का हक बनता है। अब तो बस अपने भाई को आशीर्वाद दो, पैसा तो आनी जानी चीज़, रिश्तों की डोर नहीं टूटनी चाहिए। सच करे तू सुबी, हमारे पास जब पैसा था तब हमने रिश्तों की कदर नहीं की, पैसे के गुरूर में हमने रिश्तों की डोर को टूटने की कगार पर पहुंचा दिया, पर आज तेरे प्यार और समझदारी ने रिश्तों की डोर को टूटने से बचा लिया। इतना कहकर सचा दीदी ने सुबी को गले लगा लिया। प्यार की महक में सारे गिले शिकवे घुल गए और एक नई महक के साथ रिश्तों की शुरुआत हुई। दोस्तों, रिश्तों की डोर बहुत कमज़ोर होती है, जरा सी असावधानी से टूट जाती है, इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने सनब और समझदारी से इस डोर को टूटने से बचाने की कोशिश करते।